जगे कडूज एक खाररोच के पार्ट 14 में आपका स्वागत है दोस्तो मैं आज बिग्जान की टीसरे पार्ट में लेका आया हूं ज्युबिग्यान की एक्च्छली जबो यहां पर क्या है कि part 14 जो है वो जिके का डोज एक रोज का 14 नमरपाट है और इस part में मैं बिज्ञान से सम्मनित questions को ले कर आ रहा हूँ जिसमें जिव बिज्ञान का ये तीसरा session है इसके पहले मैंने दो session करा चुके हैं हर session में 20 question ले करके आता हूँ आपके लिए challenge होता है 15 question को करना उमीड करता हूँ कि आप ये 15 question कर पाएंगे और अपने आपको एक अच्छा valid proof कर पाएंगे कि आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही है और अगर ऐसा कुछ नहीं हो पा रहा है तो definitely आपको पढ़ने की जुरुत है आप मेरे द्वारा यहाँ पर पढ़ सकते हैं इसकी PDF आप download कर सकते हैं मेरी telegram channel पर जोइट करके बिल्कुल और आपके जितने भी exam होने वाले हैं चाहे वो SSC के हो, CHSL के हो, CGL हो इसके अलावा अगर railway, NTPC का exam देने वाले हो तो उन सभी exam में ये इस तरह के question पूछे जाते हैं जो भी एक दिवस्य exam होने वाले हैं चाहे वो उत्तर प्रदेश PUT का exam होने वाला हो या किसी भी exam में इस तरह के important question पूछे जाते हैं इसलिए आपको इन प्रस्नों को जरूर solve करना चाहिए नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सुशंकरतवारी और आप मुझे Facebook, Twitter के साथ टेलिग्राम पे जोइन कर सकते हैं वहाँ पर आप मुझे मेरे PDF और लिंक को भी provide कर सकते हैं चलिए आज के प्रस्नों को start करते हैं जिसमें सबसे पहला प्रस्न है यहाँ पर मैंने नमरिंग साथ हिंदी वाले में गलत कर दिया है तो कोई नहीं आप इसे consider one ही करिएगा ठीक है ओके तो यहाँ पर question है Curcumin को dash से प्रथक किया आता है Curcumin is isolated from तो किस चीज़ से अलग किया आता है Curcumin को तो आपको जो answer है that is turmeric यानि कि हल्दी हल्दी का यह पौधा देख रहा हूं इसके जोड़ों से हमें हल्दी मिलती है और हल्दी के पौधे से हमें मिलता है क्या Curcumin यहाँ पर मैं अपने इस color को change कर लेता हूं क्योंकि यह color अच्छा दिखनी रहा है तो इसे मैं red कर लेता हूं ठीक है अब चाहिए लग रहा है तो यह turmeric जो है turmeric यानि कि हल्दी के पौधे से में मिलता है Curcumin जिसका medicinal यूज होता है हमारे medical system में यानि कि जो हमारे आयरुवधिक system है वहाँ पर इसका यूज किया जाता है और इसकी जो characteristics है वह ज्यादा फैदेमन्ध होती है बहुत सरी ऐसी बिमारियां होती है जिसमें इसका यूज किया जाता है उगल यह यह नहीं होता है अगार यह नहीं हो तो सबजी एक्दम से फिकी लगती है चलिए, second question है, उत्सरजन के प्रकार के अधार पर मनुष्य कैसा प्राणिये है ना, on the basis of exaggeration type humans are, human किस तरह का है, amonatelic है, ureotelic है, uric-telic है या फिर non of the above है, तो आपको पता होना चीज़ जो इनसान होता है, वो ureotelic होता है, हमारे body में जो ammonia का जो west होता है वो liver के दोरा convert कर दिया जाता है, ureia के form में, क्योंकि ureia जो होता है, कुछ जो birds होती है, birds जो होती है, वो urotelic होती है, उनका मतलब उनके body से जो भी west निकलता है, वो कैसा होता है, ammonia होता है, बट हमारे body से जो west हो जैसे आप sweat हो रहा हो, या फिर urine हो रहा हो, तो इस तरह की जो चीज़े होती है, उसमें mainly ureia होता है, और इस प्रोसेस को जो हमारा जो liver है, वो ammonia को किसमें चेंज कर रहा है, यूरिया में, तो इस प्रोसेस को कहते हैं, और निथाइं cycle, actually ureia is less than the ammonia, ammonia आपको पता होना अच्छे कि NH3, ammonia होता है, ठीक है, और ये काफी ज्यादा toxic होता है, अभी recent में आपको बहुत बार ऐसा पढ़ने को मिला हुआ कि Delhi में जो है, जो जमना river है, उसका रंग काला हो जा जाता है, तो काफी ज़्यादा harmful होता है, चलिए अगला question है, which of the following eye disorder is known as lazy eye, है ना, lazy eye की नाम से किस disorder को जानेगे, उसे क्या hypermetropia कहेंगे, myopia, press byopia, emblyophia, मंद द्रिष्टी है, तो आपको पता होना चाहिए कि देखो, क्या होता है कि lazy eyes में जो आपकी आपको का coordination है, वो बद जाता है, एक आँग, दूसरी तरफ एक आँग कहीं और, मतलब आँग कहीं और देख रही है, और आपको दिखाई कहीं और दे रहा है, तो इस तरह के बिमारियों को हम कहते है, एक तरह का disease है, आई disorder है, जिसमें आपको lazy eye के नाम से इस बिमारी को जाना जाता है, और एक तरीके से ये कैसा है, कि brain fails to process the inputs from one eye and over time favor the other eye, यहना, एक आँग के द्वारा जो भी आप recept कर रहा हो, जो भी आप देख रहा हो, उनको receive करना mind जो हमारा हमारा वत्याप फेल कर जात है, ऐसे में एक तरीके disorder माना जाता है, और आई के कौन से disorder हो सकते हैं तो आपको पता हुआ कि hypermetropia नि दूर द्रिश्टी दोस है ना, दूर द्रिश्टी दोस में क्या होता है, नजदीक की चीज़े दिखाई नहीं देती है, यह आपको concept लिहान में रखना है, hypermetropia नि इसमें क्या होता है कि दूर की चीज़े दिखाई नहीं देती है, और दूर की चीज़े दिखाई नहीं देती है, वही myopia होता है जिसे हम निकट द्रिश्टी दोस कहते हैं, near-sideness कहते हैं, short-sideness कहते हैं, और इसमें क्या होता है कि नजदीक की चीज़े दिखाई देती है और दूर की चीजिए दिखाई नहीं देती है, उसके अलावा होता है प्रेस बायोपिया, प्रेस बायोपिया भी एक तरह की विमारी होती है, जिसे हम एजिए अप दा आई कहते हैं, आई के ज्यादा तर यह बुढ़े लोगों में होता है, जिनके उम्मर ज्यादा हो जाती ह जिसकी वज़ास से वो किसी भी एक object पे clearly focus नहीं कर पादे और वो चीज उन्हें दोधली दिखाई देने लगती है तो इस तरीके से यह सारी eye disorder होती है इन disorder को कैसे ठीक किया जा सकता है उसके बारे भी आपको जाना चाहिए किसे हाइपरमेटरपिया दूर दूर दृष्टी दोस होता है दूर दृष्टी दोस्को उतल्लेंस को उत्तल लेन्स से किया जाता है न उतललेंस से अभाई यहां टिक है और त्रिश-श्टे के लिए जिसकी वएसे इसे भी सही कर दिया जाता है तो यह सारे disorder है उनको सहीः करने के तरीके आपको पता होना चीए है लिए अगला प्रस्थ नहीं है पानी में तैरे वाले पत्चियों को क्या कहते हैं ना उनका फिट कैसा होता तो आलरी आंसर इस टिक जबिए यहां पर वेब फिट जिलीदार पैर होते हैं और ऐसा इसलिए हो पता क्यूंकि वह आसानी से क्या कर सकें पानी में तैर सकें हना तो इसलिए उनके लिए आसानी होता है चलिए अगला प्रस्ट नहीं हमारा नेक्स प्रस्ट इस वनली इंटर्नल ऑर्गन फ्यूमन वाड़ी कैवल अफ रिजनरेटिंग इट्स लोस्टिटू बिल्कुल यह बहुत ही तो इसमें कि मानुसरी क्या ऐसा कौन साइंगा जिसमें पुनर उद्भावन के सम्ता होते हैं पुरां पुनर उद्भावन का होने का मतलब कि जैसे आपने छिपकिली को देखा हुआ ऑगर शिपकिली को चेडऊर करते हैं तो अपनी जो पूछ वो खुदी काट देती है अपनी पूछ खुट काट देती है और जो मारने वाला होता है वो उसका ध्यान उसकी पूछ की तरफ चला जाता है और छिप्किली बढ़ जाती है तो उसने पूछ क्यों काटा कि पता होता है कि अगर अपनी पूछ काट देती है तो उसका पूछ द करें देगान तो यही दुबारा से क्या हो सकता है इसकी से जठनेरेट हो सकता है तो यह तो यह काफी अच्छाक उत्क होती है बॉघनेस और आपको दमouse उसे Skit क ceux तो ऊसे ठीक करना काफी ज़्यादा मुश्किल होता है वह हमारा जल्दी होता है एक ठीज है और प्रस्अ में से कौन अहार नाल का भाग नहीं है ना, अलिमेंटरी कनाल का भाग नहीं है, ठीक है की पता है कि अलिमेंटरी कनाल हमारे digestive system को बेलॉग करता है, तो digestive system में कौन किसे और्गन नहीं आते हैं, तो इसका जो औरिजिनली जो का करते हैं फिए से सब्सक्राइट करते हैं वो हमारे सलेवरी कुर्ण होते हैं तीथ टंग isopagus इस समॉग स्वंध उस साथी यहीं काम करते हैं इनको कि नें कि हमोब कि होती है हमारे दांट हमारी जीब Journal होती है हमारी क्या होती है कि जो deix her money from here and other page for tomb or Number sır एक्षोटी chosen क्या होती है कि फीर स्विक्जिका खोटी याध विद बड़ है चलिए अग्ला प्वरस्पंध है इन में से कौन मानों सरेड़ का उसर्जी आंग नंसार by the human body तो एक्जगेटरी ओर्गन का मतलब यह हो गया कि हमारे बॉड़ी के जो वेस्टेज होती हैं किस-किस ओर्गन से बाहर की सेड में निकलती है उनमें से आपको बताना क्या होता है हाट होता है स्कीन ब्रेणिया मसल्स होती है तो आपको पता होना अच्छे कि हमारी स्कीन जो होती है वह भी एक एक और अब आपको पता होना च्छे कैसे क्योंकि जो इसकीन होता है उससे हमारे बॉड़ी से निकलता है और यह जो स्वेट होता है हमारे बोड़ी के जो इसकीन होते हैं उसके छोटे-छोटे छेद होते हैं उन छेदों में से यह निकलता है इसकी व in brain is associated with हमारी जो brain है उसमें hearing का क्या work होता है यह आपको बताना है ठीक है तो चलिए देखिए यह हमारा brain है और इस brain में यहाँ पर आप देख रहे होगा temporal lobs इस temporal lobs का जो काम होता है hearing capability को जो हम सुन सकते हैं हमारी जो सुनने की जो छमता होती है वो temporal lobs से ही करती है इसका हमारे body को balance करने भी इनका काफी जदा है help होता है तो हमारी brain के अलग-अलग part होते हैं जिसमें आप देख रहाँ frontier lobs यानि हमारे जो अग्र मस्तिक होता है उस जो होते हमारी होती है उसे occipital lobs बोलते है न तो यह जो brain होती है काफी अलग-अलग part में डिवाइन होती है इसके लावा यहां पर नीचे दिखराप cerebellum होता है और इस cerebellum जो होता है हमारे brain में काफी चादा most important part होता है इसकी वैसा हमारे brain की memory power जो होती है वो इसके अलबा सोचने समझने के चमता इन सबी चीजों को यह control करता है ठीक है तो यह काफी important organ होता है हमारे body का चलिए आगे देखते हैं next question नियुकित में से कौन हिर्दे से गुर्दे तक रखत पहुंचाता है हमारे heart से हमारे kidney तक रखत पहुंचाने का काम कौन करता है कौन सी organ होती है ज दुर्दे की धमनी जिसको बहुते हैं और यह धमनी हमारे heart से blood लेकर के यहां पर kidney का क्या होता है जो kidney होती है रख को ब्लड होता है न वह प्यूरीफाई नहीं होता फेफड़ी में ब्लड जो होता है वह oxygenated और deoxygenated है मतलब कि फेफड़ी में जब ब्लड जाता है तो वहां पर वह कार्वटेसाइच छोड़ देता है और वहां से oxygen लेता है और दुबारा heart के पास चला जाता है और heart उसे दु impurities है CO2 को छोड़ कर गए carbon dioxide को छोड़ कर गए कोई दूसरी impurities है जैसे कि ammonia हो गया या फिर uric acid हो गया या दूसरी तरह के जो acid हो सकते है या फिर सुगर लेवल हो सकता है इन सभी चीड़ करने का हमारी kidney करती है और kidney ही उसे purify करती है तो इस तरीके से हमारी body को kidney kidney जो है वो filter करने का काम करती है हमारे blood को ठीक है और जो भी oxygenated blood होता actually उसी को यहां पर filter किया जाता है और इसे carry करती है हमारी arteries चलिए अगला question है the inner wall of the small intestine have thousand of finger-like arteries है ना हमारी जो चोटी आत होती है उसके नदर कुछ चोटे चोटे अंगली नुमा इस तरह के structure आपको दिखाई देते हैं अगर आपने figure देखा होगा तो साइद देखा होगा उसमें आपने तो इन figure को हम क्या बोलते है इसको हम बोलते है विली का का होता है हमारे small intestine में देखो आपको पता होगा कि जब हमारा फोजर डाइजेस्ट होता है तो हमारा चाहिए डाइजेस्टिव जैसे की अथियल हो गया pancreatic को तो काई में बताया था तो कई करते हैं और वहाँ पर वो अबजॉब किया था यह जो विली होते है ना उस food के अंदर जो भी नूट्रिसंस है अना protein है इन सब इंत्रीओं का synthesis किया जाता है और यह उससे अब्जॉब करते हैं फानले इसे फूट को अब्जूब करने बाद फूड आगे चल में जाता है बाइस लिए फूड चलिए अगला क्वेश्चन है तो अपने भी अपना बोडी तेमटरी कर आया होगा तो बोडी टेपरेचर करने के लिए यहां पर हमारे बाद थर्मामेटर होता है कुछ इस तरीके का यह चाहिए और तो यह तो यह तरह तो यह तो पूछा गया कि मेनिम तो 35 लिए डीघ्री होगा ठीक है तो यह टिए ठीटिवाफ डिग्री डिट से कितने तक होता मैक्सिम मैक्सिम में 42 डीग्री होता है क्योंकि जादा नहीं हो सकता है चलिए अगला कोश्यण है इंसुलीन की कमी से होने वाला रोब कौन सा होता है तो आपको पता होना च होती है ठीक है कि क्या होता है तो काफे ज्यूदाव होती है और इस वीक्नेश की वाज़ा से उन में rolls गोंगी हडियां मोड़ जाती है यह स्थीर होता है कि तो बोड़ी को वो अपने ज्वाइंट करेगा क्योंकि उसके पास अब डियावेटीज उसके बिलर्ड में जो सुगर लेवल है वो बढ़ जाता है इसके पूरे जो बोन की जो ज्वाइंट होती है उसमें काफी ज्यादा पेन भी होता है वो जाता है और काफी ज़्यादा दर्द महसूस होता है यह लोगों को चलने उठने बैटने में काफी ज्यादा प्राब्लम होती है और यह फाइनली चोप इस ट्रेट में पहुंचता है तो यहां पे होता क्या कि लास्ट जे इस नो ज्वायंट रमेनिंग इन गॉल एड़ pharmaceutical को मुड़ना इस तरीकसे काफी में प्रॉट गॉर्व को प्रोटो मुझा कैसे इस̇क वो गया है इसके अलावा जो वी छोन न इसकाती है इनकी वैसे ऑने वाले प्रॉटी जो आपको याद रखनी चाहिए लिस्ट में उमीद कर रहा हूं कि कुछ दिनों में आपको मैं प्रोवाइट करा दूँगा किस की वजह से कौन-कौन सा डिजी होता है और इसको पर मैं क्वेस भी जरूर बने रहना जो भी अपडेट हो का फर्दर मैं आपको देता रहूंगा त आपको पता होना चाहिए और आपको पता होना चाहिए कि काला ऐजार तो जीज़िज है वह भी एक तरह का एंडमिक था जैसे अभी के टाइम पर जो हमारा कॉरोना वारास चलना यह तरीक है यह पैंडमिक है पैंडमिक के पूरे वर्ड वाइड इस वह पैंडमिक कहते हैं किसी खास लोकल एरियेस में या फिर किसी कंट्री में जैसे कि इंडिया सब कॉंटिनेंट में इस चीज का काफी ज़्यादा फैला हुआ था काफी लोग इससे मरे थे इसके लाव बांगलादेश भुटान इंडिया नेपाल इन सभी जगों के यह प्रसार हुआ था और यह ऐसा दूसरा सबसे बड़ा किलर साइट बन गया था कोई सडाया जाता है और बैक्ठी 11 था उस दियूच्ण के लिदा चुनादा ऐसा सडाया जाता है वंसे पी धी की अथे 16 एक दिन तक की आप निघीर सबसे खी अगया जाता है और जिसकी के दिन के फरश Phner बनते हैं इसके लाब आप चीज़े बनते हैं जो बनता है वो भी फर्मेंटेशन की प्रोसेस से बनता है तो इस तरीके से यह सारा प्रोसेजर होता है अगला प्रस्थ्यन है समान सर्थी और इंचा के लिए कौन सा प्रिरक्षुच मजीव जिम्मधार है ना सर्दी जो नॉर्मल सर्दी हो जाती है इंसानों को है ना आपको भी कभी कभी होता होगा है तो जिसमें आज के टाइम पर सर्दी किसी पहुजा तो उसे करोणा ही समझ ले रहे हैं तो यह एक सब्सक्राइब कोड़ हो सकता तो यह जो कमण कोड़ या फ्लू होने वाले जो डिचीज है इसके लिए कौन रिस्पंस होलोता है कि वज़ास ऐसा होता था यह होता है वायरस इंडिया में यह फिर पूरे देश में लोगों को परशान करके रखें बहुत अलग लग तरह के वायरस होते हैं यह च्रक्चर है वायरस का और करोना वायरस तो अपने पहचान ही होगा ऐसा नहीं दिखता हूँ उसके पर क्या होते हैं वह उसके अंदर काफी ज़्यादा नुकिले नुकिले से निकले हुए ना किंग की तरह किंग के मुगट की तरह देखो जो भेरित बहुत ज्यादा अब पर कॉई को सकते हैं क्योंद्र होने का कोई हो ठीच काने का सथन्हीं हो सकता है कशाधर हो सकता है जर्ण। तो भी आपको कमन कोद हो सकता है तो यह कोई बहुत बड़ी Hani n Woche अ जाता या फिर अवर्यादा करते होतो और यह ठीक हो जाता है लेखिए जाद तर जो common code होते हैं वह होते हैं रहिनो वाइरस की वह से वह होते हैं वहीं इंफ्लुइंजा की बात करें तो फ्लू चोफ जो जनरली ए और बी इनफ्लूइंजा A होता है जिसके व billions cc टेंव चीजे होती हैं यह JE एक गलम पर यह उपर यह यह एक गल्य तो जो जोड़ी दो इसदो इसमें और हे घ्लैंद पाय जाती है कि यह कहाती है नता यह घ्लैंट के प्लेट के ऑपॉजट काम करता है इस से तर् zak routinely होती है अगला परसन ने इस्टक्चर विछ एंदर नूट्रिशन आप दे इंब्रॉई बिल्कुल यह लिए लिए कि जो बेबी के अंदर जो बेबी के अंदर यूमस के जो उसमें होता है गर में होता है तो उसको खाना पीना कैसे मिलता है उसको ब्लड की सप्लाई कैसे होती प्लेसंटा है यहां पर यह देख हुए इस प्लेसंटा के लिशे क llev हम वनुचम GM यह manager at यह लूब इसको आप देख रहां यह लुए भी साफा यह बावली को अर इसकी वासा से ब्ल्सक्राइब होती है तो कहीं ने-कहीं बेवी जो होता है तोटली होता है not प्लेसेंट यी ऑफि नीच क्या बुता है किया भी आइशे प्लीक्टाप की निचार्ण पर आतए है और्गन्स को रखने के लिए तो इस और्गन्स को वहां पर रखा जा सकता है और अगर इन दर फ्यूचर कभी बेबी को किसी भी और्गन डिसॉर्डर होता है जैसे मालो लीवर खराब हो गया या फिर किड़नी में कोई प्रवलम हो गई या फिर हर्ट में फेलर हो गया तो इ देख रहा हो ना यहां पर मैं आपको दिखाता हूं यह जो और नव आप देख रहा हो ना इसे हम बोलते हैं क्या एंबैलिकल कॉड जो बेबी को मदर के ओवरी से कनेट करके रहता है उसको ब्लड घुरा सप्लाई करा करता है चलिए अगला प्रसने वाटर था थ्री प्रा अधियाती है जला दा सब्सक्राइब जाला ज्याला दा В cricket ऊसक पे अनदिगेए अपे मतलब अन से होता है से होता क्या से हुआ नाइडोजन फॉस तो पॉसर्क अंवर को कफे ज़़्यादा जबुरा होता है धो तो अनसे जो नाइडोजन होता है नंसे न्यिछुम्альное उस लेते हैं और oxygen को छोड़ते हैं जो कि काफी ज़्यादा important होता है और अपना खाना बना लेते हैं तो उसमें जो उनकी सबसे ज़्यादा help होती है नेट्रोजन के द्वारा होती है इसके अलावा जो plant tissue होते हैं और differentiated body very differentiated body होने मतलब कि वह पूरी तरीके से developed नहीं है जितने organs होने चाहिए वह नहीं होते हैं ऐसे ज्यादा तर जो plant होते हैं वह amphibians ही होते हैं जिनके अंदर अगर वह green है तो मेभी उनके अंदर ऐसी valve नहीं होगी जैसे कि जाल नम और फिलम की बात करते हैं जिसके वैसे water को स्टोर कर सकें या फिर water को carry out कर सकें तो इस तरह की जो plants होती है उसे हम कहते हैं थैलो फैटिक थैलो फैटिक ठीक है अब यह थैलो फैटिक जो plant होते हैं जातर amphibious plant होते हैं amphibious plant होते हैं और यह काफिश होते हैं जिसकी वैसे वाले प्लांट को नहीं होते हैं बीना सीड वाले प्लांट को एंजियसी हम बनाना की बात करते हैं को बनाना का नहीं देखा है क्योंकि बनाना को प्रापग्र्वेस्ण होता है वह किसकी विजए से होता है तो उनको प्लांट को कड करके उसे दुबारा से लगा दिया जाता है जिसके वह लग जाता है हैना अब वैसलिए अगर गंण्य के बाते हो कि सіड नहीं होता है जैसे कि आप आप बात करते हो कि जैसे मैंगो की होगा बहुत सरे ऐसे प्लांट होगे जिन में सीड होते हैं तो यह सारी चीज होगी अगला प्रस्टन है काफी इंपोर्टेंट है और इसके बारे में आपको जानना चाहिए यह हमारे जो धारणा है हमारे जो गलत हैविट्स है आपको बताना है कि मनुष्य की हस्त छेप से प्रजात्यों के बिलिफ्थ होने मालगा सबसे अच्छा उदारन कौन सा जीव जो मनुष्य की हस्त छेप की वज़े से बिलिफ्थ हो गया तो उसका नाम है डूडू आप जो इंडिया नोसें आपर बात करते हैं मौरिशस या अब यह एक्स्टिंट हो चुका है अब यह दिखाई बिल्कुल भी नहीं देता तो मुनसे के इंटर्वेंशन की वज़से एनिमल को काफी ज़्यादा न्युक्सान हुआ है जंगलों की कटाई की वज़से काफी ज़्यादा पॉलिशन होने की वज़से और दूसरे सब्सक् थैंक्स पर वाचिंग तेल अंड अफ इस वीडियो उमीद करता हूं यह वीडियो आपको बहुत जादा पसंद आया होगा अगर ऐसा है तो आप इसे जरूर लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेर करिएगा सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक